नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरी चैनल civil engineering forum में। आज हम आज हम व्हाट्स रॉन्ग, क्या मेरी आवाज़ बहुत ज़्यादा गूंज रही है और इस इको की वजह से समझने में परेशानी हो रही है? तो चलिए आज हम ये सीखेंगे कि इस इको को अपने घर में कैसे कम कर सकते हैं और इस प्रॉब्लम को हम किस तरह से कम से कम खर्च में सॉल्व कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरी चैनल civil engineering forum में। तो रूम के अंदर आवाज़ में इस इको को कम करने के कुछ Economical Solutions आज हम देखेंगे। आवाज़ में बहुत ज़्यादा इको की वजह से दोनों तरफ से फ़ोन पर बातचीत को सुनना बेहद मुश्किल हो जाता है। ये वीडियो चैट्स, रिकॉर्डिंग और यहाँ तक कि सामान्य बातचीत करने में भी दिक्कतें पैदा करता है। मुझे इस प्रॉब्लम के लिए कुछ Economical Solutions मिले कि कैसे सस्ते में एक कमरे में इको को कम किया जाए। पर इस सॉल्यूशन का हल देखने से पहले हम ये देखेंगे कि एक्चुअली आपके रूम में ये इको जनरेट कैसे और क्यों होता है। जब कोई साउंड जनरेट होता है तो वो साउंड एनर्जी एक साउंड वेव के फॉर्म में प्रोपेल होती है। तो ये साउंड वेव सभी हार्ड सरफेस से टकराकर रिबाउंड होती है जब तक कि एक सॉफ्ट एब्जॉर्प्टिव सरफेस इसे एब्जॉर्ब नहीं कर लेता। और अगर इसे कोई सरफेस एब्जॉर्ब नहीं कर पाता तो ये सभी हार्ड सरफेस से टकराकर रिटर्न होती है और इको के रूप में हमें वापस सुनाई पड़ती है। तो इसी वजह से हमें इको सुनाई देता है। और अब हम इस प्रॉब्लम के Economical Solutions देखेंगे। हमारा टिप नंबर वन है fill the room with furniture. हम ये जानते हैं कि हमारे घर में लार्ज और सॉफ्ट आइटम्स इस साउंड वेव्स को एब्जॉर्ब कर लेती है, तो इसीलिए सबसे इजी और इफेक्टिव यही रहेगा कि हम घर में ज़्यादा से ज़्यादा फर्नीचर सेट करें। सोफ़ा सेट्स एक खाली रूम में इको कम करने का बेस्ट ऑप्शन है, या फिर आप कुछ चेयर्स ऐड कर सकते हैं। इससे आपके रूम में इको तो कम होगा ही और इसके साथ साथ वहाँ पे बैठने के लिए सीटिंग भी ज़्यादा मिल जाएगी आपको। Then second is cover windows with curtains. कोई भी हार्ड सरफेस साउंड वेव को रिफ्लेक्ट करता है और इको प्रमोट करता है, और इसी वजह से वॉल्स और विंडो ग्लास से बहुत ज़्यादा इको स्प्रेड होता है। तो इस विंडोज़ को अगर हम कर्टन्स से कवर कर ले तो हम बहुत इजीली इको कम कर सकते हैं और इससे आपके घर में इंटीरियर का लुक भी बेहतरीन दिखेगा। और अगर आप चाहें तो इस विंडोज़ को एक साउंड प्रूफिंग कर्टन से भी कवर कर सकते हैं। ये स्पेशल साउंड वेव को एब्जॉर्ब कर सके वैसे मटेरियल से बना है, तो ये इको कम करने में ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा और इससे बाहर से आने वाले आवाज़ भी अंदर तक कम सुनाई देंगे और घर के अंदर हमें एक पीसफुल एनवायरनमेंट मिल जाएगा। फिर थर्ड है use rugs on the floor, मतलब कारपेट का इस्तेमाल करें। हार्डवुड या फिर टाइल्ड फ्लोर इको को प्रमोट करता है, जिससे घर के अंदर हमारी आवाज़ गूंजती है। और अगर आपके रूम में कारपेट बिछाई है तो आप कम से कम इको महसूस कर सकते हैं।
इसके लिए आपको स्मूथ और फर फ्लफी कारपेट कुछ इस तरह से बिछानी है कि आपके रूम का मैक्सिमम फ्लोर एरिया कवर हो जाए। एंड इफ़ पॉसिबल हमें ज़्यादा थिकनेस वाली कारपेट यूज़ करनी है ताकि ये साउंड वेव को आसानी से एब्जॉर्ब कर लें। क्योंकि रग्स की थिकनेस इतनी ज़्यादा नहीं होती, ये लो फ्रीक्वेंसी साउंड वेव्स को एब्जॉर्ब नहीं कर पाते। हाई फ्रीक्वेंसी वेव्स जो कि हमारी स्पीच और घर के अप्लायंसेस से निकलती है, सिर्फ इसे ही एब्जॉर्ब कर पाता है। फिर नंबर फोर है यूज़ आर्ट एंड टेपेस्ट्रीज। अगर आप घर में इको कम करना चाहते हैं तो आपको वो सभी चीज़ें करनी होगी जिससे कि आप हार्ड वॉल्स को साउंड एब्जॉर्बिंग मटेरियल से कवर कर सके, जैसे कि पेंटिंग्स और पोस्टर लगा सकते हैं, फिर टेपेस्ट्रीज यानी कि क्लोथ के ऊपर बुनी हुई कला दिखा सकते हैं और लाइक अ पोस्टर आप इसे टांग सकते हैं। तो इसमें इको कम होने के साथ साथ अपने घर का डेकोर भी मेंटेन रहेगा। फिर फिफ्थ नंबर पे है add plants inside the room. तो अगर आप इको रिड्यूस करने के लिए एक नेचुरल अप्रोच देख रहे हैं तो घर के अंदर पॉटेड प्लांट्स यानी कि पॉट्स में पौधे लगाना, प्लांटेशन करना बेस्ट ऑप्शन रहेगा। ऑफ कोर्स इसमें बड़े वाले जो प्लांट्स हैं वो छोटे प्लांट्स से ज़्यादा इको कम करने में इफेक्टिव रहेंगे। लोअर फ्रीक्वेंसी वाले इको कम करने के लिए हमें प्लांट्स रूम के कॉर्नर्स में प्लेस करने हैं जहाँ पे लो फ्रीक्वेंसी वाला साउंड वेव एक्यूमुलेट होता है। देन सिक्स्थ है use room divider curtains. Privacy issues लेकर मार्केट में रूम डिवाइड करने के लिए, रूम का पार्टीशन करने के लिए कर्टन्स अवेलेबल है जो कि छत से लेकर फ्लोर तक कवर हो जाते हैं। ये एक बेहतरीन ऑप्शन हम बोल सकते हैं इको कम करने का। ये कर्टन्स बहुत से कलर्स, डिज़ाइंस और पैटर्न्स में अवेलेबल रहते हैं जिससे कि घर का इंटीरियर भी ख़राब नहीं होता। Room divider curtains home theatre के लिए, शेयर किए गए रूम्स के लिए और लार्ज फैमिली रूम्स जहाँ पे किसी को प्राइवेसी की रिक्वायरमेंट है वहाँ पे बेस्ट ऑप्शंस रहेंगे। फिर सेवेंथ है यूज़ फुल बुक शेल्व्स। अगर आपके रूम में बुक शेल्व्स है फुल ऑफ बुक्स तो ये बढ़िया ऑप्शन है कोई भी फ्रीक्वेंसी के साउंड वेव को एब्जॉर्ब करने का। इससे इको काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। इस तरह की फील आप लाइब्रेरी में देख सकते हैं जहां पे इतना बड़ा हॉल होने के बावजूद इको नहीं पड़ता। Then eighth is use acoustic foam. तो ये acoustic foam specially sound absorb करने के लिए बनाया गया है और यह कुछ इस तरह का फॉर्म होता है जिससे कि इकोज नहीं पड़ते और इससे म्यूजिक प्रोडक्शन स्टूडियोज या फिर रिकॉर्डिंग बूथ्स में वॉल साउंड प्रूफ रहती है। यह बहुत से कलर्स और पैटर्न्स में अवेलेबल है मार्केट में, like pyramids, wedges, flat pieces और एग क्रेट वेव्स अवेलेबल है। पर इसकी थिकनेस सिलेक्ट करने में हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है क्योंकि पतले वाले जो मटेरियल्स रहते हैं वो सिर्फ हायर फ्रीक्वेंसी वाले साउंड वेव्स को एब्जॉर्ब कर पाते हैं। I'd suggest opting for at least two inches thick pieces क्योंकि दो इंचेस वाले थिक एकॉस्टिक फॉर्म सभी फ्रीक्वेंसीज एब्जॉर्ब कर पाते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा और अगर ऐसा है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरी चैनल civil engineering forum को सब्सक्राइब ज़रूर करें। This is all for today, thank you for watching.